9 माई सोंबार की अस्टिमी का या विशेश उपाय है अगर समय गड़बर चल रहा है करने से खरासम में भी अच्छा हो जाएगा तीन दिन में ही आपके कारी बनना सुरू हो जाएगे तो चली हम वीडियो सुरुवात करते हैं बहुत इसरल उपाय है कोई भी वेक्ति इस उपाय को कर सकता है तो स्वागत आपका मोधिती ऑफिशन चैनल पर इस उपाय को करने के लिए हमें चाहिए एक लोटा जल जी हाँ उस एक लोटे जल में हम डालेंगे पांच पीपल के पत्ते ध्यान रखेगा पीपल के पत्ते पांच लेंगे उसके अंदर डालेंगे हम काली तिल्ली काली तिल्ली आप फोटो में देख लिजिए काली तिल्ली और हल्दी की गाट का तुकड़ा जो हल्दी का गाट आती खड़ी हल्दी जो उसको बोलते है खड़ी हिल्दी का छोटा सा भाग तुकड़ा जो होता है वो तुकड़ा उसमें डाल लीजिए लोटे के अंदर आप उस कलस को उस लोटे को लेके जाएए आप सिव मंदिर में जाकर उस पूरे जल को पहले अपनी कामना बोलिए आप जिस लिए इस उपाय को कर रहे है रोक के लिए कर रहे हो जिस भी समस्या के लिए इस उपाय को कर रहे है वहाँ कामना बोल कर बुले नाथ पर पूरा जल ऐसी की ऐसी पूरा उड़ेल दीजिए पूरा चड़ा दीजिए फिर क्या करेंगे जल चड़ाने के बाद जो पी पीपल की पत्तो में आ जाएगा उसे अपने उपर सिचन करना है सिचन करके पत्तो को वही रखके आप महा से आ जाएए आप देखेंगे तीन दिन के अंदर ही आपके कारी बनना सुरू हो जाएंगे जो खराब समय चल रहाता हो समय अच्छा होगा पर इस उपाय को सौंबार की अस्तिमी के दिन करना है अगर वीडियो पसंद आये तो कमेंड में श्री श्रिवाय नमस्तु भी हम हर हर महाद्य जय श्री महाकार जरूर लिखेगा यह उपाय गुरू जी पंडी जी प्रदिप मिश्रा जी नहीं बता है केवल मैंने इसे समझाने की कोशिश कही है